Lok Sabha चुनाव में बीजेपी के विजय रथ को रोकने के लिए तमाम विपक्षी दलों ने एक साथ मिलकर इंडिया गठबंधन का गठन किया था। इंडिया गठबंधन भले ही पीएम मोदी को सत्ता की हैट्रिक लगाने से न रोक पाया हो, लेकिन बीजेपी को बहुमत के आंकड़े से दूर कर दिया था। एनडीए को इंडिया गठबंधन ने कड़ा मुकाबला दिया था, लेकिन अब नतीजे के बाद विपक्षी एकता बिखरने लगी है। दिल्ली हरियाणा में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच सियासी रार छिड़ गई है, तो महाराष्ट्र और कांग्रेस और uddhav thackeray की शिवसेना यूबीटी के बीच तकरार शुरू हो गई है। आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने पंजाब छोड़कर दिल्ली, हरियाणा, असम और गुजरात सहित बाकी राज्यों में मिलकर लोकसभा चुनाव लड़ा था। हरियाणा में कांग्रेस ने 5 सीटें जीती तो आम आदमी पार्टी कुछ वोटों से कुरुक्षेत्र जीत हार गई। दिल्ली में भी किसी का खाता नहीं खुला। हरियाणा और दिल्ली में मिली हार का ठीकरा आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस पर फोड़ दिया। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली विधानसभा चुनाव अकेले लड़ने का ऐलान कर दिया है, तो कांग्रेस ने हरियाणा में अकेले चुनावी मैदान में उतरने की बात कही। इस तरह आम आदमी पार्टी और कांग्रेस की राह एक दूसरे से जुदा हो गई है। लोकसभा चुनाव खत्म होते ही महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन में दरार पड़ती नजर आ रही है। विधान परिषद शिक्षक और स्नातकोत्तर कोटे के चुनाव को लेकर कांग्रेस और uddhav thackeray की शिवसेना के बीच अनबन शुरू हो गई है। सूबे की 4 सीटों पर हो रहे एमएलसी चुनाव में उद्धव की शिवसेना ने बिना चर्चा किए ही चारों सीटों पर अपने उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं, जिससे कांग्रेस नेता नाराज हैं। महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि विधान परिषद चुनाव को लेकर उद्धव ने कोई चर्चा नहीं की। इस संबंध में जब हमने ठाकरे से बात करने की कोशिश की तो उन्होंने फोन तक नहीं उठाया। नाना पटोले ने मांग की है कि शिवसेना नासिक और कोकण में अपनी जिम्मेदारी उम्मीदवार वापस ले ले। उद्धव खेमे के नेता अंबादास दानवे ने कहा है कि पारंपरिक तरीके से जिन 4 सीटों पर शिवसेना ने उम्मीदवार की घोषणा की है, वहां पर कांग्रेस प्रभावी नहीं है। महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन ने लोकसभा चुनाव में अच्छी सफलता हासिल की है, लेकिन चुनाव के समाप्त होते ही विधान परिषद चुनाव को लेकर खींचतान शुरू हो गई। नाना पटोले के मुताबिक uddhav thackeray ने अपने चारों उम्मीदवार घोषित कर दिए, जबकि कोकण स्नातक और नासिक शिक्षक सीट पर कांग्रेस चुनाव लड़ना चाहती है। शिवसेना ने लोकसभा चुनाव के दौरान भी सीट बंटवारे का फैसला होने से पहले ही अपने कई उम्मीदवार की घोषणा कर दी थी। इसके चलते कांग्रेस में स्थिति असहज हो गई थी। कांग्रेस के कई नेता चुनाव नहीं लड़ सके और कुछ वजह से पार्टी भी छोड़ गए। एमएलसी चुनाव में uddhav thackeray ने लंदन में रहते हुए नाना पटोले से पूछा था कि नासिक और कोंकण से कांग्रेस का उम्मीदवार कौन होगा। पटोले द्वारा जब संदीप गुलवे का नाम अपने उम्मीदवार के रूप में लिया गया तो uddhav thackeray ने गुलवे को शिवसेना का टिकट देकर मैदान में उतार दिया। पहले लोकसभा चुनाव और विधान परिषद चुनाव में शिवसेना द्वारा की जा रही मनमानी कांग्रेस संगठन में छोटे कार्यकर्ताओं को भी रास नहीं आ रही, खासतौर से तब जब लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने सिर्फ महाराष्ट्र में 14 सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है, बल्कि देश के किसी भी राज्य से कांग्रेस को सर्वाधिक सीटें देने वाला राज्य महाराष्ट्र बन गया है। शिवसेना 21 सीटों पर लड़कर सिर्फ 9 सीटें जीत सकी। इस प्रकार महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी में कांग्रेस बड़े भाई की भूमिका में है। अब ऐसे में अक्टूबर में होने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस अपनी उसी भूमिका के साथ सीटों की मांग रखेगी ऐसे में कांग्रेस और शिवसेना के बीच जिस तरह तकरार हो रही है, उसके चलते कहीं दरार ना पड़ जाए।